अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my channel. उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। तो फ्रेंड्स, आज की मेरी वीडियो शादीशुदा लोगों के लिए है। शादीशुदा जो औरतें हैं उनके लिए मेरी आज की वीडियो बहुत ज़्यादा ख़ास होने वाली है। तो अगर आप मेरे channel पर न्यू आए हैं और अगर आपने अभी तक मेरे channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से मेरे channel को सब्सक्राइब कर लें। नीचे सब्सक्राइब का ऑप्शन आ रहा है, आप सब्सक्राइब के बटन को प्रेस करें, सामने बेल के आइकन को ऑन कर दें ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको फ़ौरन से मिल जाए। तो फ्रेंड्स, वो औरतें, वो लड़कियां जो अपने shohar की तरफ से जेब खर्च पे परेशान हैं, जिनके shohar उनको जेब खर्च नहीं देते और घर के ख़र्चे में भी बहुत ज़्यादा कंजूसी करते हैं, तो वो औरतें अब परेशान होना छोड़ दें, क्योंकि आज मैं आपके लिए ऐसा wazifa लेकर आई हूँ जिसके करने से आपके shohar में वाज़ेह तब्दीली नज़र आएगी। आजकल देखा गया है कि मर्द ज़्यादातर बाहर की औरतों में दिलचस्पी रखते हैं और वो बाहर अपने जो है paise को बाहर ज़्यादा ख़र्च करते हैं, घर अपनी बीवी पर ज़्यादा तवज्जो नहीं देते। और अगर बीवी उनसे जेब खर्च मांगे तो shohar बहुत ज़्यादा बातें बनाते हैं और इस तरह से फिर दोनों के दरमियान लड़ाई झगड़ा होता है। तो आज मैं आपके लिए ऐसा अमल लेकर आई हूँ जिससे आपके shohar आपको kharcha देना शुरू हो जाएंगे। आहिस्ता आहिस्ता आपके shohar बहुत ज़्यादा चेंज हो जाएंगे, आपकी ज़िंदगी बिल्कुल चेंज हो जाएगी इस वज़ीफ़े से। तो wazifa हर कोई कर सकता है, जो नमाज़ पढ़ते हैं उनके लिए है ये wazifa। आपको पाँच वक्त की नमाज़ की पाबंदी लाज़मी करनी है और वज़ीफ़े का तरीका जिस तरह से मैं आपको बता रही हूँ इस तरह से करना है। तो wazifa ये है कि अगर आपका shohar आपको जेब खर्च नहीं देता तो वो लोग, वो औरतें ये wazifa कर सकती हैं। आपने ये wazifa सुबह फ़जर की नमाज़ के बाद करना है। अव्वल और आखिर ग्यारह मरतबा दरूद शरीफ पढ़ लें, सात मरतबा पढ़ लें या फिर तीन दफ़ा पढ़ लें और दरूद इब्राहिमी पढ़ना है। और दरमियान में आपने या राज़िको या रज़्ज़ाको या वदूदो या लतीफ़ो पढ़ना है। दिल में आपने आंखें बंद करके अपने मकसद को इक्कीस बार दोहराना है और इसके बाद अमल शुरू करना है। ये wazifa आपकी ज़िंदगी को बदल कर रख देगा क्योंकि ये बहुत ज़्यादा आज़माया हुआ wazifa है। मगर शर्त यह है कि आपके दिल में कोई शक ना आए, आपने यकीन रख कर इस वज़ीफ़े को करना है। और आपने इस अमल को जुम्मे के दिन से शुरू करना है। जुम्मे के दिन आप सुबह फ़जर की नमाज़ के वक्त शुरू कर दें। जब आप wazifa शुरू करने लगे तो आपने शुरू में ही अल्लाह ताला से दुआ मांगनी है कि आप जिस मकसद के लिए अपना ये wazifa कर रहे हैं आपने अपने उस मकसद को दोहराते रहना है और बार बार अल्लाह ताला से आपने अपने मकसद का इजहार करना है। अल्लाह ताला यकीनन दिलों के हाल जानते हैं, मगर आपने दुआ में अपने मकसद को ज़रूर साथ साथ रखना है। और इस अमल की जो मुद्दत है वो इक्कीस दिन है। आपने जुम्मे के दिन से शुरू करना है और इक्कीस दिन तक लगातार आपने इस अमल को करना है बिला नागा। आप पाक पाकी के दिनों में ही ये अमल शुरू करें, उस हिसाब से अमल शुरू करें कि आपके इक्कीस दिन इसी तरह गुजर जाएं लगातार।
और आपने ये अमल करने के बाद अपने shohar का तसव्वुर दिल में रख कर या फिर अपने shohar की तस्वीर पर फूंक मार देनी है। और अगर आपके shohar सामने हो तो आपने अपने shohar के चेहरे पर, दिल पर, दिमाग की तरफ अपने जहन में रख कर अपने मकसद को फूंक मार देनी है। तो ये wazifa आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा, बहुत ज़्यादा आज़मुदा wazifa है, बहुत पावरफुल है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये wazifa, मेरी वीडियो पसंद आए तो channel को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।